दोस्तो माहे मुहरम में कर्बला की चाने बढ़ती हुई नागिन पकड़ी गई। देखो फिर लोगों ने क्या किया। प्यार का देखने वालो और सलाम अलेकुम। दोस्तो कर्बला में लोगों का हजूम बढ़ते ही वहाँ एक नागिन नाजाने कहां से आ गई। जैसे लोगों ने वो नागिन देखी तो होश उरके रह गए कि ये नागिन कैसे आ सकती है। वो बहुत लंबी और मोटी नागिन थी जो तेजी से वहाँ मरसिये पढ़ते वीडियो को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल टर को सब्सक्राइब करने, बैल आइकन को क्लिक करने ताके हमारी हर नई आने वारी वीडियो से बाख़बर रह सके। दोस्तो जैसे जैसे आशूरा के दिन आने वाले हैं, कर्बला से जीबो गरीब ख जब एक शिया इमाम साहब जायरीन को कर्बला का वाक्या सुना रहे थे, खुद भी रो रहे थे, तमाम जायरीन ने काले रंग के लिबास पहने थे, मर्दों के साथ-साथ परदे के एह तमाम में दूसरी जानिब खवातीन धी बैठी थी, जिनकी सिस्कियों की आवाजें पुलंद हो रही थी, सबीस वाके में खो चुके थे, वहां मौजूद जायरीन को लग रहा था, कि जैसे उनके सामने कर्बला का मेदान मौजूद है, और जो वाक्या उन देनों कर्बला के मुकाम पर हुए थे, वो अपनी आँखों से देख रहे हैं, इसलिए रोना और त पुशे शोटी है कि इस वाके को याद करके सहाबा एकराम और सहाब याद और इनके कुर्बानियों को याद करके उनके लिए दौाएं की जाएं, गोया कि वो सब लोग शहीद हुए थे और शहादत का दरजा सब पा चुके हैं, और इन्शाललह जन्नत के आला मुकाम के हक हैं लेकिन फिर भी जब लोग करबला का वाक्या सुनते हैं तो अपने जजबात पर काबू नहीं पा सकते और अपनी सिस्कियों और राहों को रोक नहीं सकते, दोस्तों वहाँ पर भी ऐसा ही महाल बना हुआ था, हर आँख अश्कबार थी, जब वहाँ पर एक नौजवान को पयास नहसूस हुई, वो अपनी जगा से उटकर पीछे की जानब से बाहर निकला, ताके बाहर बड़े-बड़े रखे हमाम में से पानी पी सके, जो के खास तोर पर जाहरी इन के लिए रखे गए थे, जिस चगा हमाम रखे गए थे, उस वक्त वहाँ कोई भी महजूद ना था, वो एक मैधानी इलाका था, जहां पर मर्द औरतों के लिए एत्माम किया किया था, ताके वाक्याए कर्बला को याद किया जाए और बियान किया जाए, इसी तरह वहाँ पानी पीते हुए उस शक्स को लगा जैसे कोई बहुत बड़ी सी चीज, रींगती हुई इतने बड़े साप को वहाँ जाते देखकर दोस्तों उस सायरीन की तो जैसे चान निकली थी, उसने वही से साप साप कहकर चलाना शुरू कर दिया, ये सुनकर वो साप फौरन अंदर चला गया था, ये देखकर उस शक्स को और भी परिशानी होने लगी, कुछ ही देर में अंदर जीखने चिलाने की आवाजें आने लगी थी, क्यूंकि सबकी नजर उस साप पर पढ़ चुकी थी, अंदर का शोर सुनकर वो शक्स अंदर की चान बढ़ने लगा, जैसे ही अंदर गया लोग साप को देखकर पुई तरह से घबरा गये थे, एक शक्स कहने लगा कि ये नागिन है और बहुत सहरीली नागिन है, अगर किसी को काट ले तो उसकी जान बचाना मुश्किल हो जाती है, हैरान कुन बात ये थी कि आखिर वो नागिन सबको छोड़ कर बस इमाम साहब की चाने भी क्यूं बढ़ रही थी, इस वक्त वहां मौझूद लोग बेहत ख लेकिन हैरान कुन बात ये थी कि वो नागिन सीधा इमाम साहब की तरफ जा रही थी, ये देखकर लोगों को हैरत हो रही थी कि वो बिना किसी को नुकसान पहुँचाए, बस इमाम साहब की चाने भी बढ़ रही है, सब लोग ही खौफ के मारे कापने लगे थे, यहां तक इमाम साहब के भी पसीने चूटने लगे थे, सब भी इधर उधर भाग रहे थे, लेकिन जहां पर इमाम साहब थे, वहां पीचे दिवार थी और इमाम साहब के बराबर में बस चंद अफराद ही बैठे थे, इमाम साहब बिलकुल दिवार के साथ लग गए और कहने लगे, कि सब लोग आयतुलकुर्सी का विर्ध शुरू कर दें ताकि अल्ला ताला हमारी हिफाज़त फर्माए सब ने बावाजे बलंद आयतुलकुर्सी पढ़ना शुरू कर दी देखते ही देखते दोस्तों वो नागन इमाम साहब के पास पहुँच गई उस वक्त इमाम साहब की हालत सबसे ज्यादा बुरी थी उनकी आँखों से आंसु बह रहे थे और माथे से पसीने की बूंदें गिरने रदी थी वो नागन इमाम साहब के पाउँ उपर चड़ गई ये देखकर सब की चीखे बलंद हो गए और इमाम साहब को लगा कि बस सब वो नागन उने टस लेगी नागन उनकी टांक पर चड़ने लगी और चड़ते चड़ते उनके पेड़ तर पहुँच गई उस वक्त इमाम साहब बुरी तणा से थर थर काउप रहे थे उन्हें यूं कापते और थर थराते देखकर लोग आयतल कुर्सी का विर्द और भी ज्यादा बुलंद वास से करने लगे और इमाम साहब की जिंदकी की धुआएं करने लगे एन उसी वक्त उस नागिन ने इमाम साहब की गर्दन में पहुँचकर जैसे ही उनकी गर्दन पर डसना चाहा इमाम साहब ने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया और फिर वो नागिन उन्हें डसे विना ही बीचे की जानिब चली गई और वहां मौझूद एक शक्स को डस कर वो मर चुका था सब लोगों को इस शक्स का बेहद अफसोस था सब ने ये कहा कि इसे गुसल दे कर दफना देना चाहिए जैसे ही उस शक्स को गुसल देने के लिए उसकी कप्रों को उतारा गया तो उससे जो कुछ बरामत हुआ वो देखकर सब की आँखे फटी की फटी रह ग जब उसके बारे में तहकी की गई तो पता चला कि वो ना ही मुसल्मान था और ना ही शिया मसलिक्त से उसका कोई तालुक था बलके वो यहां पर तबाही पहलाने के रादे से आया था फिर लोगों ने जब इस बात पर होरो फिकर की तो उन्हें याद आने लगा कि जब से म महफिल चुरू होने के बाद वो शक्स आया था लेकिन उसकी कोशिश ये थी कि वो इमाम साथ के बराबर में बैठे इसलिए लोगों को हटाने लगा जो कि अदाब के खिलाफ है सब लोग कहने लगे कि बाद में आने वाले को पीछे बैठ कर सुनना चाहिए लेकिन वो कहन के बाद सुन रहा था और सब रो रहे थे तो शक्स की नजर उस आदमी पर पड़ी थी ना वो रो रहा था ना उसके चेहरे से ऐसा लगता था कि उसे कोई अफसोस है लेकिन बाहराल इस बात को किसी ने पी आहमियत नहीं दी थी फिर अचानक से सांप अंदर आ गया और भक जैकेट पहन रखी थी जिसमें बम बंदे हुए थे और कुछी देर में वो बम फट मे वाले थे जैसे ही उसे गुसल के लिए उसकी कमीज को उतारा गया तो नीचे से जैकेट खोल कर देखा तो लोगों के होश उड़ गए इससे पहले कि वो बम फटते उन्हें जाय कर दि है जिस किसी की मदद करना चाहता है तो कहीं से थी असबाब पैदा कर देता है और यहां तो मामला आप सललाहुलही वालही वसल्लम के नवासे का था उमीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की ये वैडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो मेरे चीनल को करें और उसे दूसरों के साथ भी लाजमी शैर करें आपका बहुत-बहुत शक्रिया